राधे राधे एवरीवन, कैसे हो आप लोग सब? आई होप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि हमें शिव शंकर भोले भंडारी जी के रोज अभिषेक घर में कैसे करना है। तो बिल्कुल सरल विधि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। दोस्तों, एक हमें जो हम पात्र में अपना डेली पूजा करते हैं ना, प्लेट में जो भी हमारे मंदिर के जो बर्तन होते हैं तो साफ़ सफ़ाई का विशेष ध्यान रखना है। उस तरीके से हमें एक पात्र ले लेना है मंदिर में जो भी हम यूज़ में लेते हैं। तो ये संपूर्ण स्वास्तिक बनाने के बाद में हल्दी या चंदन का हमें प्रयोग में लेना है और ये हम स्वास्तिक बना देंगे। अब इसके ऊपर दोस्तों जो हमारे शिवलिंग है उसको हम विराजमान कर देंगे और इसी में ही हम उनका शुद्ध जल से, दूध से अभिषेक करेंगे। तो या फिर आप देखो दोस्तों पंचामृत भी बना सकते हो, या फिर हम डेली जैसे पूजा करते हैं ना तो हम पहले स्वच्छ बिल्कुल जल लेंगे और कच्चा दूध, और दूध याद रहे दोस्तों उबला हुआ नहीं होना चाहिए, कच्चा दूध हमें पूजा में यूज़ में लेना है। तो ये हम शुद्ध जल ले लिया है, इसमें हमने थोड़ा सा गंगा जल मिलाया है और इस तरीके से हम पहले जल से अभिषेक करेंगे, फिर हम इसके बाद में कच्चे दूध से अभिषेक करेंगे। और आप इसकी जगह में पंचामृत भी, दूध, दही, घी, शक्कर सारी चीज़ें मिला के पंचामृत भी बना सकते हो, उससे भी आप अभिषेक कर सकते हो। और इसके बाद में हमने तीन बार अभिषेक करना है, तो फिर हमने बाद में शुद्ध जल से अभिषेक कर देना है। तो कुछ इस तरीके से हमने अभिषेक कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों हमें जो हमारा अभिषेक किया हुआ जल और दूध है ना, इसको हम एक साफ पात्र में निकाल लेंगे और इसको हम प्रसाद रूप में घर में यूज़ में ले लेंगे। और अब हम दोस्तों चंदन लगाएँगे। चंदन आप भस्म भी ले सकते हो और चंदन भी ले सकते हो। इसी का ही हम शिव शंकर भोले भंडारी जी का तिलक करेंगे। तो इस तरीके से बेलपत्र पे भी हम चंदन का ही तिलक करेंगे। तो इस तरीके से, तो इसके बाद में हमें दोस्तों बेलपत्र चढ़ाना और बेलपत्र का देखना है कि आ, उत्तर दिशा की तरफ ही इनकी पत्तियों की ये दिशा होनी चाहिए, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ मेरे मंदिर में जिस तरीके से रखे हुए हैं। तो इस तरीके से हमने ये पूजा करनी है। अब हम कलावा समर्पित करेंगे दोस्तों वस्त्र स्वरूप। तो इस तरीके से हमें कलावा समर्पित कर सक देना है। और शिवरात्रि वगैरह पे दोस्तों हमें जनेऊ भी चढ़ाना चाहिए, तो जनेऊ भी हम समर्पित कर सकते हैं। और अगर हो तो सफ़ेद फूल हमें समर्पित करने हैं इस तरीके से। और सफ़ेद फूल ना हो तो आप और दूसरे फूल भी पूजा में यूज़ में ले सकते हो। तो इस तरीके से वैसे हमारे शिव शंकर भोले भंडारी जी को सफ़ेद चीज़ें बहुत ही प्रिय हैं। अब दोस्तों देखो, अगर बेर हो तो बेर ही हमारे शिव शंकर जी भोले भंडारी जी को बेर बहुत प्रिय है। अगर बेर हो तो बेर का आप भोग समर्पित कर सकते हो, नहीं तो आप कोई भी ऋतुफल ले सकते हो। उसके बाद में दोस्तों हमें दिया प्रज्वलित करना है और धूप दीप से आरती करनी है। तो तो इस तरीके से धूप दीप से हमें आरती करनी है और आरती या कोई भी आप आरती अगर आपको ना आती हो तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप भी करना है आपने। अगर आरती आती हो तो सबसे अच्छी बात है, नहीं तो आप वो भी। और दोस्तों भोग में ना आप मिश्री वगैरह भी समर्पित कर सकते हो, जो आपके पास सुविधा हो उस तरीके से। तो धूप दीप दिखा के हम आरती भी कर लेंगे इस तरीके से। तो बिल्कुल सरल विधि मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से दोस्तों हमें पूजा करनी है और क्षमा याचना करनी है हमें भोले भंडारी से। हमारी पूजा में कोई भी गलती हुई हो तो उसे क्षमा करें। और बहुत ही सरल विधि से।